हम समिति की अवधारणा को देख चुके हैं कि समिति किसे कहते हैं और अपने पूर्व के व्याख्यान में भी मैंने स्पष्ट किया था कि समाज क्या है। अब हम समाज और समिति में मूलभूत जो अंतर हैं, उनके ऊपर चर्चा करेंगे क्योंकि परीक्षा में प्रश्न आता है कि समाज और समिति में क्या अंतर है। तो हमें समाज और समिति के बीच जो मूलभूत अंतर हैं, वो देखना अति आवश्यक है। हम चर्चा करेंगे समाज और समिति के बीच पाए जाने वाले अंतर, इनके अंतर के कुछ आधार हैं, जिसके आधार पर इन दोनों के बीच अंतर को स्पष्ट किया जा सकता है। जैसे कि पहला आधार है संबंध। समाज सामाजिक संबंधों की जटिल व्यवस्था है, जबकि समिति सामाजिक संबंधों की जटिल व्यवस्था नहीं है। तो स्पष्ट है कि समाज को हम सामाजिक संबंधों का जाल मानते हैं, वह समाज सामाजिक संबंधों की जटिल व्यवस्था है, जबकि समिति के साथ ऐसा नहीं है। इसी प्रकार अंतर का दूसरा आधार है मूर्तता। समाज अमूर्त है, संबंधों का जाल हमें देख नहीं सकते। स्पष्ट है कि हम समाज को संबंधों का जाल मानते हैं तो और संबंध हमें दिखाई नहीं देते, इसलिए समाज भी हमें दिखाई नहीं देता है। समाज अमूर्त होता है, जबकि समिति मनुष्यों का एक समूह होता है जिसे हम देख सकते हैं, यह मूर्त होता है, इसकी प्रकृति मूर्त होती है। इसी प्रकार दोनों के बीच अंतर का एक और आधार है निर्माण। समाज का निर्माण स्वतः होता है, इसका विकास धीरे धीरे होता है, जबकि समिति का निर्माण या स्थापना कुछ उद्देश्यों को ध्यान में रखकर योजनाबद्ध रूप से की जाती है। तो निर्माण के आधार पर भी समाज और समिति के बीच अंतर है। इसी प्रकार चौथा अंतर का आधार है अस्तित्व। समाज का अस्तित्व मानव के अस्तित्व के साथ हमेशा रहा है। मानव जब जंगली अवस्था में या आखेट अवस्था में था, तब भी समाज का अस्तित्व विद्यमान था, जबकि समिति का निर्माण मानव ने बहुत बाद में किया था। समाज के अस्तित्व में आने के बहुत बाद में मानव ने निश्चित उद्देश्यों की पूर्ति के लिए समिति का निर्माण और स्थापना की। इसी प्रकार अंतर का एक और आधार है सदस्यता। व्यक्ति समाज का सदस्य नहीं होता है, क्योंकि समाज तो सामाजिक संबंधों की व्यवस्था होती है जिसका व्यक्ति सदस्य नहीं बन सकता है, जबकि व्यक्ति समिति का सदस्य बन सकता है। समिति का सदस्यता ऐच्छिक होती है, व्यक्ति उद्देश्यों की पूर्ति के लिए समिति का सदस्य बनता है। इसी प्रकार अंतर का एक और आधार है स्थायित्व।
समाज के स्थायित्व की अवधि दीर्घकालीन होती है। समिति अस्थायी संगठन होती है, जब तक समिति सदस्यों के हितों की पूर्ति करती है तब तक वह बनी रहती है। इसी प्रकार दोनों के बीच अंतर का एक और आधार है संयोग। समाज में संयोग और असहयोग तथा संघर्ष की प्रक्रिया चलती रहती है। समिति में केवल सहयोग की भावना होती है। संघर्ष और अथवा असहयोग होने पर समिति समाप्त हो जाती है। स्पष्ट है, समाज जो होता है उसमें संघर्ष और संयोग दोनों प्रक्रिया चलती रहती है, जबकि समिति के लिए सहयोग की अति आवश्यकता होती है। सहयोग के अभाव में समिति का विघटन हो जाता है। इसी प्रकार नंबर आठ, प्रक्रिया। प्रक्रिया के आधार पर भी दोनों के बीच अंतर किया जा सकता है। समाज एक प्रक्रिया है, समिति प्रक्रिया नहीं है। इसी प्रकार संगठन, समाज संगठन नहीं व्यवस्था है, जबकि समिति व्यक्तियों का एक संगठन है। इसी प्रकार अंतर का एक और आधार है व्यापकता। समाज का दायरा व्यापक होता है, समिति का दायरा समाज की तुलना में बहुत ही लघु होता है, छोटा होता है। इस प्रकार हमने कुछ महत्वपूर्ण आधारों के आधार पर या कुछ महत्वपूर्ण आधार से समाज और समिति के बीच जो मूलभूत अंतर है उनकी चर्चा की है। धन्यवाद विद्यार्थियों।